हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी यहाँ पे देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन Dentogel के बारे में। जी हाँ, ये जो Dentogel है ना, जब आपके मुंह में छाले हो जाते हैं अलग अलग प्रकार के, चाहे मुंह में, तालू में या जीभ के आसपास जब छाला हो जाता है ना, उस छाले को दूर करने के लिए बहुत ही बेहतरीन और अच्छी दवा ये Dentogel मानी जाती है। तो आज हम जानेंगे इस Dentogel के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या क्या चीजें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहाँ कहाँ देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस जेल की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, अगर हम बात करते हैं इस Dentogel की, तो Dentogel के अंदर जो मेन कंपोजिशन कंटेंट होगा तीन ही चीज मिला होगा। पहला है कोलिन सैलिसिलेट जो कि 8.7% वेट बाई वेट के अमाउंट में मिला होगा, लीडोकेन जो कि 2% वेट बाई वेट के अमाउंट में, और बेंजालकोनियम क्लोराइड जो कि 0.01% वेट बाई वेट के अमाउंट में इस Dentogel के अंदर मिलाया जाता है। इंडोको रेमेडीज लिमिटेड इसको मैन्युफैक्चर करती है, जो कि एक बहुत ही मानी जानी कंपनी है। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और एक ट्यूब में 15 ग्राम जो जेल आता है ना, उसकी कीमत एक सौ चार रुपए के आसपास मिल जाती है। अगर हम बात करते हैं यूजेस की, तो जैसा कि हमने बताया मुंह में छाला हो जाता है, mouthulcer की बेहतरीन ये जेल होती है, दवा होती है। mouthulcer जो होते हैं क्या होते हैं, स्मॉल पेनफुल घाव हो जाते हैं, इनर गम्स में या इनर लिप्स में हो जाता है, कभी-कभी मसूड़ों पे हो जाता है, कभी-कभी जीभ पे भी हो जाता है, कभी-कभी मुंह के रूफ पे हो जाता है, गले के आसपास हो जाता है। अलग-अलग पूरे ओरल कैविटी में जो माउथ का अल्सर होता है ना, मुंह का छाला होता है ना, आपको खाने पीने हर एक चीज में बाधा पहुंचाता है और खा नहीं पाते, पी नहीं पाते, जो भी चीज आप करते हो तो बहुत ज्यादा पेन देता है, बहुत ज्यादा इरिटेशन, इचिंग यहाँ पे इस mouthulcer के द्वारा होती है। तो उसी को दूर करने की बेस्ट दवा, बेहतरीन दवा Dentogel मानी जाती है। अगर बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है, तो जैसा कि हमने बताया इसमें टोटल तीन कंटेंट मिले हैं, तीनों का अपना अपना रोल होता है, एक एक करके चलिए जान लेते हैं। कोलिन सैलिसिलेट जो इसमें मिला है ना, उसके अंदर एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है, जो कि केमिकल मैसेंजर प्रोस्टाग्लैंडिन होता है ना, उसको इनहिबिट कर देगा। तो क्या होगा, जो पेन हो रहा था, जो इन्फ्लामेशन, जो रेडनेस स्वेलिंग हो रही थी ना, वो चीजें नहीं हो पाएगी और कोलिन सैलिसिलेट उस प्रकार से वर्क कर दिया। लिडोकेन की बात कर लें, लोकल एनेस्थेटिक होता है, ऐसा एरिया जहां पे आपको दर्द हो रहा है, जहां पे छाला है, उस पे लगाने पे नर्व्स का सिग्नल, वहां पे सेंसेशन जो पेन का हो रहा है, जो बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा ब्रेन तक पेन का सिग्नल पहुंच रहा है, उस सिग्नल को रोक देगा, तो पेन आपको फील नहीं हो पाएगा, थोड़ा सा सुन्न हो जाएगा वहां पे। तो इस प्रकार से लिडोकेन वर्क किया।
बेंजलकोनियम क्लोराइड की बात कर लें तो ये एक तरीके से एंटीबैक्टीरियल एजेंट है जो कि आपका वहां पे कोई इन्फेक्शन वगैरह हो रहा है या बैक्टीरिया का इन्फेक्शन बढ़ने ना पाए, क्विक हीलिंग हो जाए mouthulcer का, उसके लिए बेंजलकोनियम क्लोराइड रिस्पॉन्सिबल है। तो इस प्रकार से देख लिए कोलिन सैलिसिलेट, लीडोकेन और बेंजलकोनियम क्लोराइड तीनों मिलकर आपका बैक्टीरियल इन्फेक्शन को भी दूर कर दिया, वहां पे सुन्न भी कर दिया, पेन इन्फ्लामेशन स्वेलिंग भी रोक दिया, ओवरऑल आपका माउथ का छाला धीरे धीरे ठीक हो जाएगा इस Dentogel के द्वारा। तो इस प्रकार से इसके काम करने का तरीका हुआ। फिर बात करेंगे इसके डोजेस, सही डोज क्या होगा। देखिए सही डोज एक बार डॉक्टर से सलाह ले लीजिए, जैसे वो बताए वैसे लगाइए। वैसे लगाने का तरीका आसान है, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा जेल आपको अपने फिंगर पे लेना है, फिंगर को अच्छे से पहले धुल लीजिएगा, कॉटन से या फिंगर से जैसे आपको लेना है वैसे ले लीजिए। जहां पे भी mouthulcer है आराम से एक एक करके थोड़ा थोड़ा लगाइए। लगाने के बाद कोशिश कीजिए निगलिए नहीं, आराम से सरफेस पे लगाइए, कुछ देर बैठिए, फिर आराम से धीरे धीरे दिन में तीन चार पांच बार अगर आप लगा रहे हो ना तो बेहतरीन इसका असर देखने को मिलेगा और आपका मुंह का छाला तुरंत ठीक भी हो जाएगा। फिर अगर हम बात करते हैं प्रिकॉशन, क्या सावधानियां रखनी है, तो जितना भी डोज बताया जाए कभी भी खुद से ज़्यादा बार बार न लगाएं, बच्चों की पहुंच से दूर रखें, उन्हें अगर लगाना भी हो तो खुद की देखरेख में लगाएं ताकि वो खा ना पाए। साथ ही साथ आपको लगाने के आधे घंटे तक आपको कुछ ना खाना है ना पीना है, ताकि अच्छे से ये दवा, ये जेल अपना वर्क दिखाते रहे। फिर अगर हम बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट, तो इस जेल का वैसा कोई साइड इफेक्ट रिपोर्ट नहीं किया गया, सिंपली ये तो आपका शून्य किया और बैक्टीरियल इन्फेक्शन और छाला दूर कर दिया। कोशिश ये रहे कि बहुत ज़्यादा बार बार ना लगाएं, बहुत ज़्यादा इसको निगले नहीं, मुंह के छाले पर ही लगाएं, आराम से लगाएं, तो इसका कोई साइड इफेक्ट रिपोर्ट नहीं किया जाएगा। सो, ये था आपका Dentogel, एक ऐसा जेल जो कि मुंह के छाले को दूर करने की सबसे बेस्ट और सबसे बेहतरीन दवा मानी जाती है। डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं और इसका बहुत ही बेहतरीन असर भी देखने को मिल जाता है। इस टैबलेट, इस जेल की जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो इसी तरीके से ढेर सारे tablet, capsule, ointment, gel, syrup वगैरह की जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। प्लेलिस्ट वगैरह विजिट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो कुछ लाइक Share सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपना का ख्याल रखें। Thank you so much, all the very best.